Hi guys, welcome back to fact tech 14। Subscribe कर दीजिए हमारे चैनल को और जो बेल आइकन है उसे दबाइए ताकि जितने भी fact tech 14 के नोटिफिकेशंस या Updates हैं वो आपको मिल सके। आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक मोबाइल Tripod Stand की। तो अभी आपको नाम से ही पता चल गया होगा कि ये एक Tripod Stand है, यानी तीन पैरों वाला स्टैंड है जिसके ऊपर आप अपने फ़ोन को फिट कर सकते हो। अब इसके ऊपर आप अपने फ़ोन को हॉरिजॉन्टली भी फिट कर सकते हो या फिर वर्टिकली भी फिट कर सकते हो। तो ये जो प्रोडक्ट आप देख रहे हो आपको इसी तरह के एक नॉर्मल कार्डबोर्ड पैकेट में मिलता है। तो चलिए अब हम इसे खोलते हैं और इसके अंदर की जो चीज़ें यानी कि जो मेन प्रोडक्ट है उसे हम देख लेते हैं। तो चलिए अब हम इसे खोलते हैं और इसके अंदर का जो प्रोडक्ट है उसे हम निकाल देते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो आपको एक इस तरह का कवर मिलता है और इस कवर के अंदर ही आपका स्टैंड है। तो चलिए स्टैंड को हम बाहर निकालते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो ये जो हमारा Tripod Stand है वो निकल चुका है और इसके अंदर आपको हाँ एक और चीज़ मिलती है और ये है आपका मोबाइल होल्डर। तो इस तरह के प्रोडक्ट अगर आप खरीदते हो आपको दो चीज़ें मिलेंगी, एक है आपका स्टैंड, दूसरा है आपका मोबाइल होल्डर। एक चीज़ आप ध्यान से सुनिएगा कि ये जो स्टैंड आप देख रहे हो ये सिर्फ और सिर्फ मोबाइल में ही यूज़ हो सकता है। अगर आपके पास कुछ कैमराज है जो बड़े-बड़े DSLR कैमराज आते हो या फिर LED लाइट्स वगैरह जो मिलते हैं, जो राउंड कलर के LED लाइट्स, अगर उन्हें आप यूज़ करना चाहते हो तो आपको अलग से उनके एसेसरीज खरीदने होंगे। लेकिन अगर आप बस मोबाइल यूज़ करना चाहते हो तो आप इस मोबाइल होल्डर से इसे बहुत ईजिली यूज़ कर सकते हो। तो ये है इसका पार्ट्स। तो ये जो ऊपर वाला भाग आप देख रहे हो ये हमारा एडजस्टेबल रहता है और ये जो नीचे का भाग आप देख रहे हो ये जो सिल्वर कलर ये आपका एल्यूमिनियम से बना हुआ है, इसलिए आपका लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगा और इसे आप एक्सटेंड भी कर सकते हो इसके लेग्स को, क्योंकि इसमें थ्री लेवल दिया गया है। तो क्या-क्या है वो मैं आपको सभी बता देता हूँ। तो सबसे पहले ये है आपका मोबाइल होल्डर, ये आपका स्ट्रेचेबल रहता है तो आप अपने मोबाइल का जो विड्थ है उसके हिसाब से इसे खींचकर एडजस्ट कर सकते हो। तो इतना अगर आप देख सकते हो तो कोई भी फ़ोन इसमें बहुत ईजीली आप फिट कर पाओगे। तो चलिए अब हम इसे इसमें फिट करते हैं और जो डिफरेंट एडजस्टमेंट है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। तो चलिए अब इस मोबाइल होल्डर को इसमें हम फिट करते हैं। तो फिट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे आपको एक नॉब मिलता है, आप देख सकते हो ये जो नॉब है ये घूम रहा है। तो इसे आप पकड़ लीजिए और अपने मोबाइल होल्डर को यहाँ पर रखिए। रखने के बाद इसे इस तरह से रोटेट कीजिए। तो ये आपका कंप्लीटली फिट हो जाएगा, ये आपका कंप्लीटली टाइट हो जाएगा। तो इसे पूरी तरह से टाइट करके रोटेट कर लीजिए। तो देखिए ये आपका फिट हो गया। एक और चीज़ बता दूं, यहाँ पर आपको एक जायरोस्कोप दिया जाता है जिसकी वजह से ये आपको हेल्पफुल कैसे रहेगा, जब आप इसे कोई स्ट्रेट सरफेस पे रखोगे तो इसका जो लिक्विड है वो बीच में आना चाहिए, तब आपको पता चल जाएगा कि आपका जो कैमरा है वो सीधा है या नहीं। इसमें दो और एडजस्टमेंट मिलते हैं, इस तरह से आप इसे एडजस्ट कर सकते हो। और यहाँ पर आपको एक नॉब मिलता है, इसे अगर आप लूज़ करते हो तो आप इसे इस तरह से भी बहुत ईजीली रोटेट कर सकते हो। और उसके बाद आपको यहाँ पर भी एक नॉब मिलता है, अगर हम इसे खोल दें तो आप इसे खींच सकते हो, तो ये आपका इतना इसका जो हेड है वो भी लंबा हो जाएगा। उसके बाद आप इसे टाइट कर लीजिए। फिर जो बाकी के जो नॉब्स है इसे में हम सीधा कर लेते हैं, सीधा कर लीजिए। उसके बाद ये जो नॉब है इसे भी आप टाइट कर लीजिए, डन। उसके बाद यहाँ पर भी जो नॉब है उसे भी आप टाइट कर लीजिए। उसके बाद आप इसे भी टाइट कर सकते हो, जब इसे आप टाइट करोगे तो ये भी आपका टाइट हो जाएगा। देखिए तो मैं इसे टाइट कर लेता हूँ, तो इससे क्या है आपका बहुत अच्छी तरह से कंप्लीटली फिक्स ये हो गया। अगर आप चाहो तो यह भी हिल हिलेगा भी नहीं। तो वापस से अगर आप इसे इस तरह से घुमाना चाहते हो या कुछ ऐसा करना चाहते हो तो उसके हिसाब से आपको नॉब को फिट करना होगा। तो अब हम क्या करते हैं, हमारा जो मोबाइल है उसे फिट करते हैं और देखते हैं। देखिए मैं इसे वापस से अंदर भर लेता हूँ। तो इसमें अभी हम मोबाइल को फिट करते हैं। मोबाइल फिट करने के लिए आप अपना फ़ोन लीजिए और यहाँ पर जो एडजस्टमेंट है उसे थोड़ा सा ऊपर कीजिए और अपने फ़ोन को सेट कर लीजिए। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, पावर बटन को जैसे टच ना हो, अगर इस तरह से नीचे कर लीजिए। तो ये देखिए ये आपका कम्प्लीटली फिट हो गया। अब आपको अगर मूवमेंट वगैरह करना है तो हर एक नॉब को पहले थोड़ा सा लूज़ कीजिएगा, टाइट में बिल्कुल मूवमेंट मत कीजिएगा, नहीं तो ये आपका टूट जाएगा। ठीक है, तो जैसे आप देख सकते हो ये आपका इस तरह से भी हो रहा है। तो ये बहुत अच्छी तरह से आपका मूवमेंट दिया गया है, आप इसे इस तरह से कर सकते हो, इस तरह से कर सकते हो। मैं इसे टाइट कर लेता हूँ। आपने इस तरह से फ़ोन रखा, क्योंकि मैंने ये नीचे वाला नॉब लूज़ किया है, आप इसे मोबाइल को इस तरह से भी रोटेट कर सकते हो। तो ये आपका 360 डिग्री रोटेट होगा, आप जिस तरह से चाहो उस तरह से रोटेट कर पाओगे। सिमिलरली ये अभी आपका हॉराइजेंटल व्यू में है, यानी जब आप वीडियो कुछ बनाओगे या कुछ करोगे तो इस तरह से फ़ोन रहेगा। अगर आप इसे वर्टिकल व्यू में करना चाहते हो तो इसे थोड़ा सा लूज़ कर लीजिए और इसे इस तरह से रोटेट कर लीजिए। एक मिनट गाइस, इस तरफ कर लेते हैं ताकि जो नॉब है वो टूटे ना, और इसे इस तरह से आप अच्छी तरह से रोटेट कर लीजिए। तो ये देखिए ये आपका वर्टिकल वीडियोस बनाने के लिए भी तैयार है। तो इस तरह से आप इसे बहुत ईजिली एडजस्ट कर सकते हो। अब ये जो टोटल लेंथ है इसका वो भी हम देख लेते हैं। अभी इसका जो टोटल लेंथ है वो हम देख लेते हैं। जैसे मैंने कहा इसमें आपको तीन लेवल मिलते हैं, यानी ये तीन बार आपका लंबा होगा और नीचे आपका रबर लेग पैड दिया जाता है, जिससे क्या है जब आप इसे नीचे रखोगे तो ये आपका फिसलेगा नहीं। तो हर एक नॉब को जब आप खोलोगे तो आप इस तरह से इसे खींच लीजिए और ये आपका देखिए पहले ये नीचे वाला नॉब निकल चुका है, सिमिलरली ऊपर वाला, और इसे हम खींचते हैं तो देखिए ये आपका निकल गया। तो इसे आप वापस से बंद कर लीजिए तो ये आपका फिक्स हो गया, निकलेगा नहीं। सिमिलरली जो बाकी के जो नॉब्स है उसे भी हम खोल लेते हैं, जैसे आप देख सकते हो निकल गया। फिर टाइट कर लीजिए, टाइट कर लीजिए और इसे भी आप टाइट कर लीजिए। सिमिलरली आपके हिसाब से आप जो भी एडजस्टमेंट करना चाहते हो वैसा कर सकते हो। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पूरा खोल रहा हूँ। अगर आप चाहो बस दो खोलना चाहते हो तो आप इसे ऊपर वाले को बंद कर लीजिए और इसे और इसे कर लीजिए, तो ये आपका दो खुल गया। सिमिलरली इसे अगर आप कर देते हो तो आप तीन खोल सकते हो। तो इससे क्या है, आपका जो ट्राइपॉड का लेंथ है वो बढ़ जाएगा। इसके बाद आप इसे इस तरह से नीचे रखिए और ये आपका सेट हो गया। आई होप आपको दिख रहा होगा, जैसा आप देख सकते हो बहुत इजीली ये आपका नीचे से ऊपर तक सेट हो चुका है। तो अब हम क्या करते हैं, इसका जो लेंथ है वो थोड़ा सा नाप लेते हैं। तो मेरे पास एक मेजरिंग टेप है, तो इससे पता चल जाएगा ये टोटल कितना लेंथ आपका रहता है। मैं क्या करता हूँ, इसे नीचे रखता हूँ और अपने पैरों को नीचे रख लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से बता पाऊँ। तो अगर हम इसे अभी टोटल देखें तो ये है आपका मोबाइल के साथ जो टोटल हाइट है वो है आपका 38 इंच, यानी कि 12 इंच एक फुट का होता है, तो 36 इंच आपका तीन फुट और 38, तो तीन फुट दो इंच लंबा ये आपका रहता है। तो काफ़ी ज़्यादा लंबा आपको मिल जाता है। और एक चीज़ जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था, अगर आप इसे भी खोल लेते हो, ये जो नॉब है, तो ये भी आपका ऊपर हो जाएगा। तो इससे क्या है, आपको बहुत ही ज़्यादा लेंथ मिल जाएगा। अगर आप देखो तो अभी, तो जैसा आप देख सकते हो अभी ये बहुत ज़्यादा लेंदी हो चुका है। तो अब हम देखते हैं इसका टोटल लेंथ कितना आता है। तो अगर हम नीचे रखें और ऊपर मैं करूं तो यहाँ पर आपको 45 इंच आपको मिलता है। तो 45 इंच ये आपका लंबा रहता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। अगर फिर भी आपको लगता है कि ये लंबा नहीं है तो आप क्या करोगे, नीचे कोई एक दूसरा टेबल रख लीजिए और उसके ऊपर आप इसे फिट कर लीजिए, तो ये आपका कंप्लीटली लंबा हो जाएगा। तो गाइज़ ये है मोबाइल Tripod Stand. दो चीज़ आपको बता दूं, सबसे पहली चीज़ इसका प्राइस वाकई कम है। मैंने जब इसे ख़रीदा है तो इसका प्राइस 299 रुपीज़ था। जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा इस उसका प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ 299। अब फ्यूचर में इसका प्राइस बढ़ या फिर कम भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है इसके सेलिंग के ऊपर। दूसरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, दूसरी चीज़ जो मैंने कहा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है इसका वेट वेइंग कैपेसिटी। तो आप इसके ऊपर अप्रॉक्सीमेटली 2000 ग्राम यानी कि 2 किलो का कोई भी वेट रख सकते हो। अगर उससे ज़्यादा हुआ तो हो सकता है ये आपका फिसल जाए, फिसलने के बाद ये इस तरह से निकल जाएगा। देखिए ये भी आपका निकल गया। तो आपको क्या करना होगा, फिर से इसे इस तरह से डालकर वापस टाइट करना है, फिर से इसे आपको इस तरह से डालकर वापस टाइट करना है और ये अब आपका फिर से रेडी हो गया। तो अप्रॉक्सीमेटली 2 किलो तक आप इसके ऊपर वेट रख सकते हो, जो भी आप चाहो वेट रखने के लिए। अगर आप कोई दूसरे एसेसरीज ला रहे हो तो कैमरा वगैरह फिट कर रहे हो तो उसका वेट भी 2 किलो होना चाहिए, उससे ज़्यादा होता है तो जैसे यहाँ पर हमने देखा फिसलने का चांसेस रहेगा। तो ये दो चीज़ें आप हमेशा याद रखिएगा। तो हम, हम इसे वापस से नीचे कर लेते हैं ताकि आपको मैं अच्छे से दिखा दूँ Tripod Stand. सिमिलरली एक एक को हम खोलते हैं। जब आप एक एक को खोलोगे तो आप इसे इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से डाल दीजिए। फिर इसे आप खोलिए, दूसरा वाला जो हाइट है वापस से 1 2 3। सिमिलरली अगर आप नीचे वाला खोल दो तो ये आपका पूरा अंदर चला गया और उसके बाद आप इसे टाइट कर लीजिए। तो आप इसे डिफरेंट लेवल्स में खोल सकते हो, जितना हाइट आपका रिक्वायरमेंट है उतना हाइट भी आप कर सकते हो। अगर आप चाहो तो आप इसे इस तरह से भी आ, हाथ में पकड़कर जो सेल्फी रहता है ना, सेल्फी कैमरा जो कहते हैं, आप उसे इस तरह से भी यूज़ कर सकते हो सेल्फी कैमरा के हिसाब से। तो गाइज़ ये है आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं इसी तरह के कुछ नए वीडियोज़ के साथ आपके सामने फिर आऊँगा। तब तक के लिए take care of yourself, bye bye.